नमस्कार, मैं सोनिया शर्मा स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज हम बात करेंगे सूर्य ग्रह के बारे में, सूर्य देव के बारे में कि हमारी कुंडली में सूर्य देव जो है उनका क्या असर पड़ता है, वो हमें क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और अगर सूर्य ग्रह जो है वो कमज़ोर हो तो उसके क्या लक्षण होते हैं और इन्हें प्रसन्न करने के क्या-क्या उपाय हैं। तो वैदिक ज्योतिष में सूर्य देव को ग्रहों का राजा माना गया है। सूर्य ग्रह जन्म कुंडली में पिता का प्रतिनिधित्व करता है। ज्योतिष में सूर्य को आत्मा का कारक माना गया है और हिंदू पंचांग के अनुसार रविवार का दिन जो है वो सूर्य देव को समर्पित है। सूर्य सिंह राशि के स्वामी हैं और कुंडली में सूर्य देव को सम्मान व उन्नति का कारक माना गया है। और अगर हमारी कुंडली में सूर्य देव उच्च के हैं तो हमें राजकीय सम्मान मिलता है, हमें नौकरी में बहुत ज़्यादा उन्नति मिलती है, हम बहुत ऊंची पोस्ट पर जा सकते हैं। लेकिन अगर हमारी कुंडली में सूर्य ग्रह जो है वो कम बली हैं, वो कमज़ोर हैं, तो उससे जो है हमारी कुंडली पर बहुत अधिक असर पड़ता है। तो यहाँ सबसे पहले हम जानेंगे कि कैसे पता चले कि कुंडली में जो सूर्य ग्रह है वो कमज़ोर स्थिति में है। ये अगर तो हम अपनी कुंडली का विश्लेषण करवाएंगे तो हमें पता चल जाएगा कि सूर्य की स्थिति क्या है। लेकिन कुछ ऐसे आम लक्षण हैं जिन्हें देखकर हम ये जान सकते हैं कि हमारी कुंडली में जो है वो सूर्य नीच के हैं। तो सबसे पहले तो अगर किसी जातक की कुंडली में सूर्य नीच के हैं या कम बली हैं तो वो जातक बहुत ही अहंकारी होगा, उसे बहुत ही पैसे का अहंकार होगा, बड़ा ही ईर्ष्यालु होगा, क्रोधी होगा, उसे बहुत अधिक क्रोध आएगा और उसमें विश्वास की कमी होगी, यानी उसमें कॉन्फिडेंस की कमी होगी। और सूर्य का खराब होना आपको आंखों से संबंधित रोग भी देता है, हमें चश्मा लग जाता है, बड़ी छोटी उम्र में ही जो है वो आंखों का रोग हो जाता है। और पिता से मिलने वाले सुख और सहयोग में भी कमी होती है। अगर हमारी कुंडली में सूर्य कमजोर हैं तो जो हमें पिता से सहयोग मिलता है, प्रेम मिलता है, उसके सुख में भी कमी होती है। पिता और पुत्र की आपस में नहीं बनती है, किसी न किसी कारण कोई नोक झोंक, विचार में तर्क वितर्क बना रहता है। तो ये सारे लक्षणों से पता चलता है कि हमारी कुंडली में सूर्य देव अच्छा प्रभाव नहीं दे रहे हैं।
तो अब मैं आपको कुछ ऐसे सरल उपाय बताऊँगी जिन्हें अगर आप श्रद्धा भाव से और नियम से करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा फल मिलेगा और आपके जीवन में बहुत अच्छा बदलाव आप खुद महसूस करेंगे। और सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगी कि ये अगर आपके कुंडली में सूर्य नीच के हैं तो सूर्य की चीज़ों का कभी भी दान आपको नहीं लेना है। और अगर आपकी कुंडली में सूर्य उच्च के हैं तो आपको कभी भी सूर्य से संबंधित चीज़ों का दान वो नहीं देना है। ये बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले मैं आपको उपाय जो बता रही हूँ, ये आपको रविवार के दिन, संडे के दिन करना है। आपको बहते हुए जल में, अगर आपके घर के पास कोई नदी है तो उसमें जो है आपको गुड़ को प्रवाहित करना है, जिससे कि सूर्य देव बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं। और अगर आप बहते जल में प्रवाहित नहीं कर सकते हैं तो आप किसी भी गरीब को, ज़रूरतमंद को आप रविवार के दिन गुड़ का दान कर सकते हैं। दूसरा जो उपाय है, सूर्य देव को प्रसन्न करने के लिए आपको रोज सुबह एक तांबे के लोटे में जल लेकर उसमें आप एक छोटा सा लाल पुष्प, गुड़ और सिंदूर, लाल सिंदूर डालकर आप सूर्य देव को अर्घ दें और गायत्री मंत्र का जाप करें तो सूर्य देव बहुत जल्दी अच्छा फल देने लगते हैं। तीसरा जो उपाय है वो आपको लगातार 21 दिन या फिर 11 दिन आपने संकल्प करके कमल का फूल लेना है और आपने अपने घर के पास जो भी गणेश जी का मंदिर है वहाँ पर आपने कमल का फूल गणेश जी को अर्पण करना है। इस उपाय से सूर्य भगवान बहुत अच्छा फल देते हैं। और लास्ट जो उपाय है मैं आपको बता रही हूँ, इसमें आपको क्या करना है कि आप कहीं से तांबे के जो कील हैं वो आप बनवा लीजिए, या फिर अगर आपको मिल जाएँगे आसानी से तो आप लेकर जिस भी बेड पे आप सोते हैं या चारपाई पे सोते हैं उसके चारों पाँव जो होते हैं, पाए जिसे बोलते हैं, उनके चारों पायों पे आपने उन कीलों को गाड़ देना है। अगर ये उपाय आप तब करें जब आपका सूर्य जो है वो आपको अच्छा फल नहीं दे रहा है या बहुत अधिक परेशानी है, तो अगर आप ये उपाय करेंगे तो बहुत ही जल्दी आपको इसका अच्छा फल मिलने लगेगा। तो ये जो मैंने आपको उपाय बताए हैं बहुत सरल उपाय हैं, आप इन्हें ज़रूर अपने जीवन में आजमाइएगा और इनका लाभ उठाइएगा। तो अगर आपको मेरी दी हुई जानकारी अच्छी लगी हो तो मेरे इस चैनल को ज़रूर Subscribe करिएगा और मेरी वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। तो खुश रहें, आबाद रहें, स्वस्थ रहें और मेरे चैनल से जुड़े रहें। धन्यवाद।